नमस्कार दोस्तों, आइए देखते हैं कि कल मार्केट कैसे कामकाज कर सकती है, लेकिन उससे पहले disclaimer, video educational learning purpose के लिए मेरी तरफ से कोई बाय सेल का रिकमेंडेशन नहीं है, ना ही मैं सेबी रजिस्टर्ड एनालिसिस हूँ। जो भी एनालिसिस करता हूँ अपने एक्सपीरियंस के बेसिस पे करता हूँ और उसी के बेसिस पे ट्रेड लेने की कोशिश भी करता हूँ। तो अगर आपने ट्रेड लेना हो तो आपको अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से मदद लेनी चाहिए, क्योंकि आपको होने वाले प्रॉफिट या लॉस के लिए मैं या मेरा चैनल किसी भी तरह से जिम्मेवार नहीं है। दोस्तों, कल जैसे हमने एनालिसिस किया था कि मार्केट बुलिश है, बड़े प्लेयर बुलिश पोजीशन लेके गए थे, तो आज आपने देखा कि सुबह मार्केट नीचे खुलती है, उसके बाद बड़ी तेज़ी से ऊपर जाती है और उसके बाद पूरा दिन आस्ता आस्ता ऊपर से नीचे की तरफ आती है। तो वो जो ऊपर जाना था वहाँ पे बड़े प्लेयर्स ने अपना माल बुक किया, जो मैं डाटा में देख रहा था, और उसके बाद रिटेलर्स ने अपना करिश्मा दिखाया, चमत्कार दिखाया। आप यहाँ से देख सकते हो, काल में ऐसे पहाड़ बनाए कि उसके बाद दिन भर जो है मार्केट, banknifty हालांकि तेज थी, ओवर सोल्ड लेवल के लगभग ही या उससे थोड़ा सा ऊपर ही कामकाज करती रही दिन भर। काफ़ी अटैम्प्ट करी उसने ऊपर आने की, लेकिन ये हमारे भाई साहब जो आज अपने पूरे जोश में थे, इन्होंने उसको ऊपर आने नहीं दिया, क्योंकि इनफैक्ट पैंतीस हज़ार के लेवल पे banknifty, आपने भी देखा होगा, पैंतीस हज़ार के लेवल पे ही एक लाख से ज़्यादा काल थी और तकरीबन एटी फाइव थाउजेंड से ज़्यादा जो थी वो पुट थी आज ही, आज के दिन में। तो ऐसा करिश्माई डाटा दोस्तों मैं अपनी लाइफ में बहुत पहली बार देख रहा हूँ, बहुत नहीं पहली बार देख रहा हूँ। तो अब आज क्या हुआ, रिटेलर फिर से बुलिश पोजीशन लेके गया है, स्टॉक फ्यूचर खरीदे हैं, इंडेक्स इसने बेच दिया है। अब इसके बाद तीन सौ सोलह कंट्रैक्ट है, वहीं काल भर भर के लिए और पुट भी अच्छी खासी बेची है। वहीं F I I bearish position लेके गए हैं, प्रास महाबीरिश लेके गए हैं, और डी आई आई ये भी कहीं ना कहीं बीरिश ही पोजीशन बोलेंगे, बीरिश तो मिक्स बोलेंगे, लेकिन इनकी पोजीशन अभी इतनी ज़्यादा हैवी नहीं है। कल मैंने आपको कहा था कि रिटेलर ने अभी इतना, प्रॉस ने इतना उछल कूद नहीं कि आज आप देखिए एक लाख पाँच हज़ार कंट्रैक्ट वो काल के बेच गया है, और retailer four three seven four contract इनके पास आज बाय साइड में आ गए हैं, और एफ आई आई एक लाख एक हज़ार कंट्रैक्ट जो हैं इनके पास भी बाय में है। वहीं एफ आई आई ने इंडेक्स में आज और माल बेचा है forty five thousand six twenty. अब इनके पास ये कंट्रैक्ट हैं, और प्रास ने पूरी कोशिश की है, आज काफ़ी हद तक इसने अपने यहाँ से शॉर्ट कम किए हैं। वो सिर्फ इसलिए काम किए हैं कि अगर कल इसको पोजीशन बचानी पड़े तो यहाँ से ये माल को बेच के वापस जो है रिवर्स कर सके, क्योंकि इसके पास काल राइटिंग ज़्यादा है। इसने जो ऊपर गई थी मार्केट वहाँ पे अच्छी खासी काल बेची और मार्केट को दिन भर उठने नहीं दिया। जैसे जैसे banknifty ऊपर आ रही थी तो ये इस उसको कंट्रोल कर रहा था पूरे का पूरा। और रिटेलर इन्होंने इसी भागा दौड़ में अपने पूरे के पूरे जो है इंडेक्स लॉन्ग ख़त्म कर दिए। अब पुट में ढाई लाख से ज़्यादा कंट्रैक्ट जो है ये रिटेलर राइट करके गया। तो कल अगर एक शार्प डिप आएगा, उसके बाद राइज आएगा, पॉसिबल है, या गैप अप हो जाए 100 पॉइंट और 500 पॉइंट banknifty, तो ये जो राइटिंग है ये सब कवरिंग के लिए आएंगे, बिल्कुल पॉसिबल है। और ये हम ऑप्शन चेन में भी देखने की कोशिश करेंगे। लेकिन सिर्फ एक ही कंडीशन एक ही सूरत में पॉसिबल है, वो सूरत ये है कि यूएस से आज कुछ वहाँ फेडरल रिजर्व की पॉलिसी कुछ मिनट्स आने वाले हैं, वहाँ से कोई नेगेटिव न्यूज़ ना आ जाए जो यूएस मार्केट को अच्छा खासा नेगेटिव कर दे या वर्ल्ड मार्केट पे उसका नेगेटिव असर डाले। फिर अगर हमारी मार्केट नेगेटिव खुलती है, गैप डाउन होती है, तो फिर तो सोने पे सुहागा हो जाएगा इनके लिए, प्रॉस के लिए, फिर ये उसको ऊपर नहीं आने देंगे। और इसी सब सभी आपाधापी के बीच में एफआईआई ने पुट में अपना नंबर बढ़ाया, एक लाख सत्तर हज़ार कंट्रैक्ट हैं, डीआईआई के पास बासठ हज़ार कंट्रैक्ट है और प्रॉस के पास इक्कीस हज़ार सात सौ छिहत्तर कंट्रैक्ट हैं। और रिटेलर आठ लाख साठ हज़ार कंट्रैक्ट इसके पास स्टॉक फ्यूचर के हैं। एफआईआई के पास बाईस हज़ार छः सौ इकतीस है, नंबर इसने आज कम किया, और प्रॉस एक लाख छप्पन हज़ार कंट्रैक्ट इनके पास नहीं है। अब इसमें दोस्तों एक चीज़ ये है, थोड़ा सा अगर आप यहाँ पे देखोगे, एक लाख एक हज़ार कंट्रैक्ट एफ आई आई के पास है कॉल साइड में, और मैक्सिमम जो सेलिंग है वो की है हमारे प्रॉस ने। तो ये जो है ये मंथली कॉल भी हो सकती है। तो कल आप ऐसा देख सकते हो कि मार्केट शायद अगर नीचे होती है तो सेकंड हाफ में आप इसको वापस ऊपर आते हुए देख सकते हो, ताकि कॉल्स के रेट जो ये राइट करके गए हैं कहीं ना कहीं उनके रेट्स एडजस्ट हो जाएं और जो इनकी मंथली कॉल्स है ये मंथली कॉल्स का प्रीमियम जो है उसको कंट्रोल कर सकें। क्योंकि अगर कल मंथली कॉल्स का प्रीमियम बिगड़ गया तो फिर एफआईआई को दिक्कत होगी, फिर इनको मार्केट जो है चाह के भी ये ऊपर नहीं रखेंगे, फिर ये उसको क्या करेंगे, एक्सपायरी नीचे काटने की कोशिश करेंगे। तो मुझे लग रहा है जिस हिसाब से पूरा महीना इन्होंने अरेंजमेंट किया, अभी ये मार्केट को नीचे नहीं जाने देंगे, एटलीस्ट banknifty को। और कल अगर सेकंड हाफ में आप शायद नीचे से ऊपर आते हुए मार्केट को देख सकते हो, या सेम डाटा मैंने एक बार पहले भी देखा था पिछले महीने किसी एक्सपायरी में, इससे हैवी राइटिंग थी प्रॉस की, लेकिन उसने क्या किया था, दूसरे दिन मार्केट गैप अप हो गई, इसने कवरिंग करी, उस कवरिंग के में क्या हुआ, रिटेलर पुट पुट में बैठ गया और दिन भर इसमें पुट में तब जो उसने सात से आठ लाख कंट्रैक्ट जो है खेले थे। तो शायद कल हमें रिटेलर की तरफ से यहाँ पे ज़्यादा एक्शन देखने को मिले, क्योंकि आज उसका एक्शन कॉल्स में था। अब चलते हैं दोस्तों बाकी पैरामीटर्स के ऊपर और देखने की कोशिश करते हैं कि कल मार्केट की दिशा दशा क्या रह सकती है।
दोस्तों अभी आप देख सकते हैं कि यूएस मार्केट हल, हल्की सी नेगेटिव है, नास्दाक ऊपर है और यूरोपियन मार्केट भी हल्की सी नेगेटिव ही है, रसल 2000 भी नेगेटिव है और हम जो है almost flat flat to slight positive S G X Nifty अभी कामकाज करी है। लेकिन पॉलिसी जो यूएस फेडरल रिजर्व की है आज लेट नाइट में होगी थोड़ा सा इंडियन टाइम के मुताबिक, तो आपको इसका इम्पैक्ट सुबह ही देखने को मिलेगा और ये नज़र रखनी पड़ेगी कि आज यूएस मार्केट की क्लोजिंग कैसे होती है। अच्छी खासी 200-300 पॉइंट की क्लोजिंग हो जाए तो बाकी का काम जो है हमारी मार्केट सुबह खुद ही कर लेंगे पॉजिटिविटी के साथ। और एफ आई आई आठ सौ सत्तर करोड़ की सेलिंग करके गए हैं और डी आई आई भी आठ सौ पचहत्तर करोड़ के लगभग सेलिंग करके गए हैं। अब निफ्टी की ऑप्शन चेन ये क्या कहती है, पंद्रह सात सौ सतासठ, फिफ्टीन सेवन सिक्सटी सेवन पे क्लोजिंग हुई है, तो मैं सीधा पंद्रह सात सौ के ही लेवल पे चलूँगा। पंद्रह सात सौ के लेवल पे फोर्टी थ्री थाउजेंड कंट्रैक्ट हैं और पंद्रह छः सौ पे दस एक हज़ार कंट्रैक्ट पुट में ऐड हुए हैं। ये हल्की हल्की पुट एडिशन है। अब बारह रुपये पे भी रिटेलर जो है राइटिंग करके गया है, तो पंद्रह छः सौ आपका जो है नज़र रखनी चाहिए पंद्रह छः सौ पे नीचे की तरफ। और ऊपर अब आप ये देखिए पंद्रह आठ सौ ये राइटिंग जो है हमारी क्रॉस करके गया है और पंद्रह सात सौ पे हल्की सी राइटिंग है, पंद्रह सात सौ पचास पे आठ सौ, साढ़े आठ सौ, नौ सौ, साढ़े नौ सौ, सोलह हज़ार, ये सारी राइटिंग क्रॉस की तरफ से है। तो पंद्रह छः सौ तो सपोर्ट आप मान के चल सकते हैं और रेजिस्टेंस क्या पंद्रह सात सौ हो सकती है, जहां फोर्टी थ्री थाउजेंड कंट्रैक्ट हैं पुट में, आ, पुट में राइट, और कॉल में है चौदह हज़ार कंट्रैक्ट। और पंद्रह आठ सौ, सात सौ नहीं आठ सौ, पंद्रह आठ सौ तो फिलहाल अभी रेजिस्टेंस नज़र आ रहा है डाटा के हिसाब से, जहाँ इकतालीस हज़ार कंट्रैक्ट आज ही जुड़े हैं और ये रिटेलर लेके गया। लेकिन दोस्तों रिटेलर की मेंटालिटी अभी तक आप समझ गए होगे। कल अगर इसके ऊपर ओपन होती है, सौ एक पॉइंट का गैप अप मिल जाता है तो वो ट्रैप करने के लिए काफ़ी होगा। प्रॉस को एक बार के लिए ज़रूर वो कोशिश करेंगे मार्केट को नीचे लाने की, लेकिन 800 के ऊपर अगर एक बार 840 के ऊपर टिकती है खुलने के बाद, तो कहीं ना कहीं फिर इस कवरिंग के सहारे जो निफ्टी की एक्सपायरी है वो पंद्रह आठ सौ पचास नौ सौ के तरफ जाती हुई आपको नज़र आ सकती है। लेकिन पन, पहले पंद्रह मिनट जो है वो एक्शन पे आपको वॉच रखनी होगी कि पहले पंद्रह मिनट एक्शन कैसे होता है। और क्योंकि वैसे भी ये राइटिंग जो है ये ऊपर के लेवल पे की होगी जब मार्केट जो थी ऊपर थी।
और पुट में भी देखो आपको इतने ज़्यादा आज दाम बड़े नहीं है, लेकिन सिर्फ एक ही चीज़ है कि ये जो बारह रुपये की राइटिंग है, ये एक राइटिंग जो है मुझे तंग कर रही है, जो ये रिटेलर की तरफ से हुई है। लेकिन रिटेलर ना बदलने में बड़ा माहिर है, तो कल ऐसा भी हो सकता है कि कल आप देखो कि वो खुलते ही जो है पुट में बैठ जाए। आज काल में एक्शन था, तो अगर आपने यहाँ पे एडिशन होते हुए देखा तो फिर आप पंद्रह सात सौ ये वाली काल अगर आपको सस्ती मिलती है, या पंद्रह छः सौ ये काल सस्ती मिलती है, या कोशिश करो कल की नहीं नेक्स्ट वीक की करो, क्योंकि नेक्स्ट वीक का डाटा जो है अभी ठीक है, मंथली एक्सपायरी है, मंथली एक्सपायरी में शायद आपको जो है प्रॉफिट देखने को मिल जाए। तो पंद्रह छः सौ छः सौ पचास के लगभग जो है एक बार आप बाय अटैम्प्ट कर सकते हो, अगर नीचे की तरफ आपको खुलते हुए मिलती है, और ऊपर की तरफ आठ सौ साढ़े आठ सौ की तरफ यहाँ पे एक, एक बार आप मुनाफा बुक कर सकते हो। लेकिन अगर पंद्रह आठ सौ पचास के ऊपर ओपनिंग होती है, इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है, हंड्रेड एक पॉइंट का अगर गैप अप मिल जाता है तो फिर आपको मार्केट पंद्रह नौ सौ की तरफ जाते हुए मिल सकती है। और कोई बड़ी बात नहीं है, जैसे अगर यूएस में सब कुछ ठीक आया, पॉलिसी ठीक आई, हर चीज़ ठीक आई, तो हंड्रेड पॉइंट का गैप अप अगर नहीं भी मिले तो आप फिर अल्टीमेटली क्या होगा, फिर बड़े प्लेयर्स कोशिश करेंगे मार्केट को फ्लैट ओपन करने की, यहाँ पे पुट सप्लाई करने की, और यहाँ पे क्या है कि अपनी कॉल को लिक्विडेट करने की, और वापस ये कॉल रिटेलर से खरीद के मार वो कॉल्स को फिर ऊपर पुश करने की। तो आपको जो है एक्सपायरी थोड़ी सावधानी से प्ले करनी चाहिए। आज वैसे मैं वीडियो बनाने का मूड नहीं था, रीज़न ये है कि जब भी बड़ा इवेंट होता है और वैसे भी यूएस में इवेंट है तो ये वर्ल्ड मार्केट्स को ज़रूर इम्पैक्ट कर सकता है, अगर कमेंट्री कुछ उनकी वैसी रही जो मार्केट के अगेंस्ट हो, या कुछ इंटरेस्ट रेट पे वो बोल दें, या बॉन्ड यील्ड जो है जकदम शूट अप कर जाए। तो ये काफ़ी पैरामीटर्स हैं जो कल हमारी मार्केट को भी इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। और अगर मार्केट फ्लैट ओपनिंग होती है तो फिर प्राइस को अपर हैंड मिल जाएगा, तो फिर एक बार के लिए वो कोशिश करेंगे कि मार्केट को नीचे की तरफ पुश करने की। तो रेंज आप पंद्रह छः सौ से पंद्रह आठ सौ पचास नौ सौ कल के लिए बड़ी रेंज ये पकड़ के चल सकते हो। अब चलते हैं banknifty के ऊपर। आज banknifty में तो कमाल ही हो गया था, पैंतीस हज़ार के लेवल पे banknifty की क्लोजिंग हुई है, और हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट दोस्तों लाइव मार्केट में इसी के ऊपर था। पैंतीस हज़ार की काल में, मतलब एक टाइम था पैंतीस दो सौ के लगभग मार्केट कामकाज करी थी, और मैं राइटर्स का कॉन्फिडेंस देख रहा था, पैंतीस हज़ार की काल में तकरीबन एक लाख सत्रह हज़ार के लगभग कंट्रैक्ट थे, और पुट में जब थे, पुट में तकरीबन एटी सेवन थाउजेंड कंट्रैक्ट थे। तो आप पैंतीस हज़ार ही जो है वो अपने आप में आज सपोर्ट और रेजिस्टेंस का काम कर गया। अब कल भी देखो अस्सी हज़ार कंट्रैक्ट यहाँ पे हैं, पैंसठ यहाँ पे हैं, और सरप्राइज ये देखो हर जगह जो है आपको काल में एडिशन होते हुए नज़र आई है। तो चौंतीस आठ सौ यहाँ पे कम एडिशन है, चौंतीस सात नौ सौ कम एडिशन है, पैंतीस हज़ार पे कम एडिशन है। यहाँ पे भी कुछ खास नहीं है, अब आप देखो, आपको पुट राइट जरूर रिटेलर की तरफ से होती हुई नजर आई है, तो पुटें उसने कहाँ की दी हैं, अब आपको समझ में आना चाहिए डाटा में। उसने पुट उस लेवल पे राइट की होगी, अगले महीने की राइट की होगी, जहां पे अभी कल इतना इंपैक्ट आएगा ही नहीं। आप देखो तीन हज़ार चार सौ नब्बे, पाँच हज़ार छः सौ बासठ, तो क्या पुट हमें सिर्फ एल्यूजन में देने के लिए या, या दूर की राइटिंग कर दी कि मार्केट नीचे जा नहीं सकेगी तो वो दूर से वो जो क्या प्रीमियम खा लेगा। लेकिन कल के लिए भी रेंज चौंतीस सात सौ से लेके पैंतीस पाँच सौ कुछ ये और पैंतीस छः सौ, आपको ये रेंज पकड़ के चलनी चाहिए। अगर एक बार के लिए पैंतीस हज़ार कटता है या खुलने के गैप डाउन होती है आपको पैंतीस सात चौंतीस सात सौ की तरफ, तो इस लेवल के ऊपर आपको चौंतीस पाँच सौ की ये वाली कॉल ट्राई करनी चाहिए, चाहे नेक्स्ट मंथ की करो, सॉरी नेक्स्ट वीक की करो। और अगर गैप अप होती है तो गैप अप के केस में एक बार रिटेलर जो आज किया वैसे ज़रूर करेंगे, पहले मार्केट को ऊपर लेके जाएंगे, तो आपने कॉल नहीं खरीदनी गैप अप के केस में। सिर्फ पंद्रह मिनट आपने पंद्रह बीस मिनट जो है वेट करना है शुरू का। उसका मेरे को जो एक चीज़ नज़र में आ रही है, ये जो अस्सी हज़ार कॉल है और ये जो राइटिंग करके गए हैं, ये बड़ी राइटिंग है। अगर एक बार के लिए क्रॉस ट्रैप होता है तो ये राइटिंग के सहारे मार्केट आपको पैंतीस चार सौ पाँच सौ की तरफ जा, सॉरी पैंतीस, हाँ पैंतीस पाँच सौ की तरफ जाते हुए नज़र आ सकती है, बहुत ईजिली आ सकती है। ये इतनी इतने शेयर हैं, मैं अभी काउंट कर रहा था, पैंतीस हज़ार से लेके पैंतीस पाँच सौ, ये तकरीबन पचहत्तर लाख शेयर बनते हैं। तो पचहत्तर लाख शेयर मार्केट में कुछ भी कर सकते हैं। और यहाँ पे पुट पे आज अनवाइंडिंग हुई है, यहाँ पे सिर्फ प्रॉफिट बुक हुआ है। तो कल ऐसा दिन भी आपको देखने को मिल सकता है। अच्छा ग्रीन डे भी हो सकता है कल banknifty के लिए। आज भी banknifty कमज़ोर नहीं थी, बार बार ऊपर आने की कोशिश की, तो कल banknifty शायद बड़ा मूव दिखा सकती है एक्सपायरी को देखते हुए, क्योंकि अगर कल जो पैंतीस हज़ार पे इधर पुट ऐड हो जाए और फिर थोड़ी ऊपर आई, यहाँ यहाँ ऐड हो जाए, तो फिर आप समझ सकते हो यहाँ की अनवाइंडिंग और फर्दर मार्केट को कहाँ लेके जा सकती है। लेकिन अगर इन द मनी में ही हो गया जैसे आज हुआ था, तो आपको एक और गंदा ट्रेडिंग सेशन देखने को मिल सकता है जैसा आज था। बाय ऑन डिप्स, अगर चौंतीस सात सौ आठ सौ का लेवल मिलता है यहाँ पे एक, एक बार आप बाय करके चल सकते हो। टारगेट जैसे ही चौंतीस नौ सौ पैंतीस हज़ार आता है, यहाँ पे प्रॉफिट बुक कर लेना, क्योंकि फिर यहाँ पे आप फर्दर एडिशन होते हुए देखोगे। तो रेंज चौंतीस सात सौ से पैंतीस पाँच सौ, पैंतीस छः सौ, ये रेंज कल की रह सकती है। और रेंज बड़ी भी बन सकती है ऊपर वाली तरफ, इसका ध्यान रखना, बाकी का काम लाइव मार्केट के हवाले छोड़ दो। इसी के साथ दोस्तों वीडियो यहीं खत्म करने इजाज़त चाहता हूँ। मेरे वह दोस्त जो ANGEL BROKING, five PAISA, UPSTOX या एस ए एस South Asian Stocks में अपना अकाउंट ओपन करना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया, लिंक को क्लिक करके अकाउंट ओपन कर लो और डिटेल जरूर मेरे साथ शेयर कर देना। इसी के साथ नमस्कार, जय हिंद।